के छह राज्यों में सात विधानसभा उपचुनाव के नतीजे, रुझान और तमाम तस्वीरें। मुनुगोडा सीट पर वहां पर इस समय कांटे की टक्कर चल रही है। करीब 1531 वोट से फिलहाल टीआरएस के प्रभाकर रेड्डी BJP से आगे चल रहे हैं।
दोस्तों, कहीं जश्न का माहौल है तो कहीं मातम का माहौल दिखाई दे रहा है, क्योंकि आज उपचुनाव के नतीजे जैसे जैसे सामने आ रहे हैं वैसे वैसे तमाम दलों का आशा और निराशा दोनों दिखाई दे रहा है। कहीं पर जश्न मनाया जा रहा है तो कहीं पर खाली कुर्सियां नजर आ रही है दफ्तर में, कोई देखने वाला नहीं है क्योंकि हार हजम नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, आज कई राज्यों में उपचुनाव के नतीजे सामने आए, जिसमें से बिहार, महाराष्ट्र, हरियाणा, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश जैसे तमाम जो मुख्य राज्य, अहम राज्य, वहां से नतीजे सामने आए, जिसमें आपको सबसे पहले तस्वीरें जो है कुछ दिखा दूं, कुछ साफ कर दूं कि किस तरीके से जो है BJP की आस यहां से ज्यादा मजबूत थी, लेकिन वो आस फीकी पड़ती हुई नजर आई है। इनमें तेलंगाना जो है वो सबसे पहले सामने आ रहा है, क्योंकि तेलंगाना में Amit Shah ने पूरी कमान जो है पकड़ ली थी, पूरे चुनाव की जो डोर थी उपचुनाव की वो पकड़ी हुई थी, थामी हुई थी, और तमाम तरीके के भाषण और चीजें जो है वो लोगों को जाकर तेलंगाना में बता रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी ही एकमात्र विकल्प है, बाकी और कोई जो है विकल्प उसके सामने है ही नहीं। तो तेलंगाना से दोस्तों एक ऐसी खबर सामने आई है जहां पर आपको बता दें कि BJP के जो कैंडिडेट्स हैं वो इस उपचुनाव में पीछे चल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, तेलंगाना के मुनुगोडा सीट पर टीआरएस के प्रभाकर रेड्डी भाजपा से आगे चल रहे हैं। जी हाँ, टीआरएस के प्रभाकर रेड्डी जो है भाजपा से आगे चल रही है और कांटे की टक्कर बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो है कांटे की टक्कर वो सीधे तौर पर नजर आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी को यहाँ पर कांटे की टक्कर मिल रही है। यही नहीं, BJP जो है 1531 वोट से पीछे चल रही है टीआरएस से। टीआरएस अभी लीड पर है। सियासत ने भी इस खबर को छापा है और तमाम पोर्टल इस खबर को छाप रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जी जान लगा दिया गया था इलेक्शन की वजह से कि किसी भी तरीके से इलेक्शन जो है भारतीय जनता पार्टी के ही हाथ में हो और यहाँ का जो सत्ता जो वो हमेशा से सदियों से चाह रहे थे, जब से मतलब सरकार बनी है, शायद ही साउथ में BJP की पकड़ मजबूत रही हो। तो यही वजह रही है कि BJP साउथ में अपनी पकड़ को मजबूत बनाने के लिए तमाम तरीके के हथकंडे अपनाती हुई नजर आ रही है। इसी हथकंडे के बीच दोस्तों एक खबर सामने आई है कि यहाँ पर जो तेलंगाना में है BJP के जो कैंडिडेट्स हैं वो पीछे चल रहे हैं। दोस्तों, इसी तरीके की तमाम खबरें सामने आ रही है कि BJP को यहाँ पर कड़ी टक्कर मिलती हुई नजर आ रही है और वो भी टीआरएस की तरफ से। वही टीआरएस जो हर बार BJP को मात देते हैं, हर बार टक्कर देते हुए नजर आते हैं तेलंगाना की राजनीति में, सियासत में अगर आप देखेंगे एक बार नजर दौड़ाकर तो कुछ इसी तरीके का खींचातानी नजर आया है।
BJP पर अक्सर जो है वहां की सरकार हावी नजर आई है, चाहे वो स्वागत सत्कार की बात हो या फिर BJP के खिलाफ मोर्चा खोलने की। तो तेलंगाना ऐसा स्टेट है जहां पर पूरी तरीके से BJP के खिलाफ खुलकर मोर्चा संभालते हुए वहां के सीएम नजर आए हैं और BJP के खिलाफ जो है जो भाषण कोई दे नहीं पाता है, यहाँ तक कि विपक्ष में भी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो इस तरीके के टोन में बात करे जिस तरीके से के के चंद्रशेखर राव उस टोन में बात करते हुए नजर आते हैं। हाल ही के दिनों में आपने देखा होगा कि JP Nadda का विरोध किस तरीके से कर रहे थे, वो कवर खोद करके ये तमाम तस्वीरें वहां से नजर आ रही थी। हालांकि ये गलत तस्वीरें हैं कि किसी के विरोध करने का जो है आप विरोध करें, लेकिन इतने अंधे ना हो जाए कि किसी को कब्र खोदने की जो है वो स्थिति आन पड़े। तो इस तरीके की तस्वीरें जो हैं वो नजर आई थी और आज भी वहां से यही नजर आ रहा है कि BJP का यहाँ पर सुपड़ा साफ नजर आ रहा है। हालांकि आपको बता दें दोस्तों कि बिहार से तस्वीरें आई कि बिहार में जो है री-, जो रीना देवी हैं वो पूरी तरीके से जीत गई हैं और BJP का यहाँ पर सुपड़ा साफ कर दिया है। तो यही तस्वीरें BJP के लिए भी जो है डरा देने वाली है, क्योंकि हाल ही के दिनों में दोस्तों अब एक साल बाद ही लोकसभा का चुनाव है और उस चुनाव में BJP क्या कमाल कर पाएगी ये देखना जो है दिलचस्प होने वाला है। क्योंकि दोस्तों यहाँ इस उपचुनाव में जो नतीजे आए हैं वो काफी लोगों को सचेत करने वाले हैं, क्योंकि बिहार में जो उम्मीद की जा रही थी वो एक उम्मीद की किरण तो नजर आई, लेकिन दूसरे, जी हाँ, दूसरे जिले में बिहार में BJP की कैंडिडेट की जीत हासिल हुई, जबकि एक जिले में जो है मधुबनी में वहां पर आरजेडी का परचम लहराता हुआ नजर आया। तो आपको बता दें दोस्तों कि छह राज्यों में उपचुनाव के नतीजे जो है वो सामने आ गए, गिनती जारी है अभी भी कई जगहों पर, लेकिन जो अहम सीट है उस सीट में जो तस्वीरें क्लियर नजर आई है वो ये है कि BJP का यहाँ पर पूरी तरीके से सुपड़ा साफ होता हुआ नजर आ रहा है और इसी वजह से BJP और तमाम विपक्षी दल की एकजुटता, यहाँ पर जो कह रहे हैं ना विपक्ष की तरफ से कि एकजुटता जो है वो कहीं ना कहीं रंग ला रही है और यही एकजुटता जो है वो तेलंगाना की सरकार ने शुरू की थी, शुरुआत की थी कि हम जो है पूरे विपक्ष को एक साथ लेकर चलेंगे। और तेलंगाना हुआ, नीतीश कुमार हुए, वो इन तमाम मुद्दों को उठाते हुए नजर आए और विपक्ष को साथ करते हुए नजर आए। और यही नतीजा है कि बिहार में भी BJP का जो है कांटे का टक्कर नजर आया, लेकिन जो जिस सीट पर से जी हाँ रेणु देवी जीतती हुई नजर आई वहां पर BJP को पटखनी खानी पड़ी। हालांकि एक सीट BJP के कब्जे में आया है बिहार में, गोपालगंज में, लेकिन यहाँ की जो तस्वीरें हैं वो ये साफ है कि इस गोपालगंज वाली सीट में भी कांटे की टक्कर थी और कुछ ही वोटों के अंतर से यहाँ पर जो है महागठबंधन की सरकार को हार देखना पड़ा। लेकिन अगर यही विपक्ष की एकता और मजबूती की ये जो बात करते हैं, ये इसी तरीके से चलता रहा तो 2024 जो है वो कुछ नए संकेत दे सकते हैं। हालांकि BJP के अंदर खाने में भी काफी ज्यादा कला के जो है वो तस्वीरें सामने आ रहे हैं कि किस तरीके से BJP में फूट नजर आ रहा है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है BJP के, वो BJP को पूरी तरीके से सही से चला नहीं पा रहे हैं। जिस सही तरीके से कहा जाता था कि Amit Shah पूरी BJP की कमान और हाथ में लेकर चलते हैं, हर राज्य के चुनाव को लेकर जो उनकी सक्रियता है वो नजर आती है, वो JP Nadda में नजर नहीं आ रही है। JP Nadda अभी भी फिलहाल हिमाचल प्रदेश की जनता को पूरी घोषणा पत्र जारी करते हुए उनका जो मैनिफेस्टो है वो जारी कर रहे हैं, लेकिन आने वाला वक्त बहुत जल्द बता देगा कि किसकी सरकार सत्ता में आने वाली है, BJP की या फिर विपक्ष की। क्योंकि दोस्तों उपचुनाव के नतीजे और रिजल्ट जो अनुमान लगाया जा रहा था कि BJP के खेमे में है, BJP का जो लहर है वो चारों तरफ उसी तरीके से बरकरार है जिस तरीके से 2014 में था, 2019 में था, उसी तर्ज पर 2024 में भी मोदी लहर दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पर अफसोस की बात कि बिहार हो, महाराष्ट्र हो, इन तमाम जगह पर और तेलंगाना की बात करें तो खासकर इन तमाम राज्यों में अच्छे नतीजे सामने नहीं आए हैं। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। पल पल की अपडेट देखते रहें।